Hey guys, welcome to wifistudy, changing the view of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि डेली सुबह आठ बजे Monday to Monday Monday to Saturday अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है, जिसके अंदर हम लोग चालीस टू पैंतालीस मिनट के अंदर इंडिया के जितने भी लीडिंग न्यूज़पेपर है उन सभी का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है जो कि डिस्कस करते हैं। तो जैसा कि आपको मालूम है आज है ट्वेंटी ऑफ फरवरी, यानी कि आज सैटरडे है। तो सैटरडे के दोस्तों जो इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर है वो सभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ओके गाइस, तो जब सबसे पहले शुरुआत करेंगे कल के पांच क्वेश्चन के साथ में जो कि मैंने कल आपको दिए थे, और उसके बाद स्टार्ट करेंगे आज का अपना इंपॉर्टेंट सेशन। तो ये सारे एग्जाम है दोस्तों जो कि आपको बहुत इन सारे एग्जाम के अंदर बहुत हेल्प करने वाले हैं ये करंट अफेयर, और इसके बाहर आपको एग्जाम के अंदर नहीं देखने को मिलेगा। चलिए प्रीवियस डे के क्वेश्चंस के बारे में बात करते हैं। कल का पहला सवाल था, कल मैंने आपसे पूछा था कि एस डी सेट को वाहन लॉन्च डैश का उपयोग करके लॉन्च किया गया है, तो किसके कौन सा वाला पी एस एल वी जो है वो यूज किया गया है ये आपको बताना था। और यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, P S L V C fifty one आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, किरण बेदी को हटाने के बाद पुडुचेरी के उपराज्यपाल के रूप में किसे कार्यभार संभाला है, तो तमिलिसाई आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसके अलावा आरिफ खान कहाँ के, केरला के हैं। गणेशी लाल कहाँ के, उड़ीसा के हैं। और बिश्वा चंदन जी कहाँ के, तेलंगाना। चलिए आगे बात करते हैं, निम्नलिखित में से किस भारतीय मूल के व्यक्ति को संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष का प्रमुख नियुक्त किया गया है। United Nations Capital Development Fund की बात करें तो प्रीति सिन्हा आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, कालपत वन्यजीव अभ्यारण्य हाल ही में खबरों में था, वह डैश में है, तो ये कहां पर है, यह है उड़ीसा के अंदर। यहाँ पे कुछ हाथियों की मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट हमने बात करी थी इंडियन साइन लैंग्वेज का कौन सा एडिशन है जो कि लॉन्च किया गया है, तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो थर्ड एडिशन है जो कि लॉन्च किया गया था। ठीक है गाइज, चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, जो कि है सबसे पहला यहाँ पे कोट ऑफ the day जो कि नेहा के द्वारा भेजा गया है, choose between pain of discipline और पेन ऑफ रिग्रेट। बिल्कुल सही बात बोली है, या तो आज आप इतनी पढ़ाई कर लो कि कभी जीवन में आपको रिग्रेट ना रहे, ओके, या फिर आप इस चीज को पेन को झेल लो कि भाई डिसिप्लिन से पेन तो होगा, परेशानी तो होगी, सुबह उठना पड़ेगा, मुश्किल भी आएगी, रोना भी आएगा, परेशानी भी होगी, लेकिन करना है तो मतलब करना है। सिंपल सी बात है। मुझे लगता है कि जो ये पेन डिसिप्लिन का है ना, इससे काफी ज्यादा बड़ा पेन जो है वो रिग्रेट का होता है। जीवन में कभी रिग्रेट नहीं रहना चाहिए कि काश मैं प्रिपरेशन कर लेता, काश मैं अच्छी तरीके से पढ़ लेता, काश एक साल पहले अच्छी तरीके से पढ़ लेता। तो ये जो काश वर्ड है ना, इसको गाइज दूर रखा करो अपने आप से। जो भी पसंद है वो करो और हंड्रेड परसेंट अपना दो, एक सौ एक परसेंट अपना एफर्ट दो। उसके बाद जो भी होगा वो बहुत अच्छा होगा। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो भी यकीन मानिए बहुत अच्छा होगा, और नहीं भी होता ना तो भी आप लाइफ के अंदर कुछ बहुत अच्छा है जो कि करोगे, क्योंकि आपने एक चीज समझ ली है कि आपको हमेशा हंड्रेड परसेंट देना है।
ओके, ये डिसिप्लिन जिस दिन लाइफ में एड ऑन हो गया ना, यकीन मानिए बहुत कम लोगों में होता है, लेकिन अगर आपने एड ऑन कर लिया तो आपको लाइफ में आगे बढ़ने से, सक्सेस पाने से किसी भी फील्ड के अंदर कोई नहीं रोक सकता है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट चलते हैं जो कि है यहाँ पे अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन को लेकर। तो आप अनअकैडमी पे किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं बी एच यू टेन या भुवनेश टेन सब्सक्रिप्शन यूज करके। टेन परसेंट ऑफ है जो कि आपको यहाँ पे मिल जाएगा। एस एस सी में जो है मैं यहाँ पे पॉलिटी की शुरुआत करने वाला हूँ कुछ ही दिनों के अंदर, तो ज्वाइन करना मत भूलिएगा। यहाँ पे कंप्लीट प्रिपरेशन आप एस एस सी की कर सकते हैं। मेरे अलावा आपको मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश की भी पूरी क्लासेस मिल जाएगी। उसी प्रकार से banking, U P S C, P C S, defence किसी भी एग्जाम के लिए आप कर सकते हैं। साथ में दोस्तों डेली सुबह दस बजे आपका टॉप फोर्टी स्टैटिक जी के का कोर्स भी चल रहा है, तो आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। डेली सुबह दस बजे मैं आप लोगों के लिए क्लास लेके आता हूँ जो कि फ्री होती है, स्टैटिक जी के का कोर्स है, तो ज्वाइन करना मत भूलिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों जो कि पॉलिटी के बारे में बता चुका हूँ, मात्र साढ़े चार सौ रुपये पर मंथ में आप कंप्लीट जी के मेरे से कवर कर सकते हैं एस एस सी प्लस में। चलिए, तो आज की सबसे पहले न्यूज़पेपर की बात करते हैं। एक बहुत बड़ा न्यूज़ है जो कि दोस्तों कल निकल के आता है, जो कि पी एल ए को लेकर है। Okay, people liberation people people republican army, जैसा कि आपको मालूम है चाइना की जो आर्मी है, तो उसने कल अनाउंसमेंट किया चाइना ने कि गलवान वैली के अंदर उनके कितने लोगों की मृत्यु हुई है, कितने लोग उनके शहीद हुए हैं, उसके बारे में यहाँ पे जानकारी है जो कि यहाँ पे दी गई है। तो people liberation army, okay, regular armed force है जैसा कि आपको मालूम है चाइना की। तो इन्होंने पैंगोंग गलवान वैली के अंदर आपको मालूम है ना क्लैश हुआ था, लड़ाई हुई थी जिसके अंदर हमारे बीस जवान शहीद हुए थे। तो उसके अंदर इन्होंने भी फाइनली, पहले तो इन्होंने कुछ बोला नहीं था, अभी फाइनली इन्होंने बोल दिया है कि इनके चार जवान है जो कि इसके अंदर शहीद हुए थे। ठीक है, तो यहाँ पे पूरी तरीके से डिसएंगेजमेंट प्रोसेस है जो कि यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है। ऐसा इन्होंने क्यों किया है इतने साल, इतने टाइम बाद में इन्होंने क्यों अनाउंसमेंट किया है गाइस, उसके बारे में भी बात करेंगे। यहाँ पे परसिवरेंस के बारे में बात करेंगे, नासा का मिशन है, दिशा को तीन दिन के लिए जुडिशियल कस्टडी में भेजा गया। यहाँ पे ठीक है, नताशा और देवांगना को लेकर है, कुछ खास नहीं है। उन्नाव दोस्तों मर्डर केस को लेकर है, आप सभी को मालूम है, बहुत ही ज्यादा दर्दनाक एक केस हुआ था। ओके, इसके अलावा यहाँ पे सुप्रीम हाई कोर्ट ने क्रिटिसाइज किया है दिल्ली पुलिस को जिस तरीके से उन्होंने इन्वेस्टिगेशन करी है। ठीक है, हाफ एविडेंस के ऊपर लोगों को पकड़ा है, उसको लेकर यहाँ पे बताया है। तो ये पूरा का पूरा आपका फ्रंट पेज है। आज सैटरडे है तो बहुत ज्यादा न्यूज है जो कि सैटरडे में देखने को नहीं मिलती है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तो बीजिंग ने आठ महीने बाद अपनी साइलेंस है जो कि तोड़ी है एल ए सी क्लैश के बाद में। और ऐसा इन्होंने क्यों किया है, क्योंकि चाइना के अंदर भी बहुत जगह पे सोशल मीडिया पे और काफी जगह पे दोस्तों ये मूवमेंट सा चल पड़ा था जिसमें लोग बोल रहे थे कि भाई बताइए तो सही कितने लोग के कितने जवान शहीद हुए हैं, क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, तो इसके बारे में। तो यहाँ पे फाइनली दोस्तों पी एल ए ने जो है वो चार नाम है जो कि यहाँ पे सामने रखे हैं और बोला है कि हम उनको स्टेट ऑनर है जो कि देंगे, जिसमें से बोला है कि एक जवान की तो अभी भी शादी हुई थी, बच्चा भी होने वाला था कुछ महीने के बाद में, तो यहाँ पे उनके बारे में बताया। तो देखिए मैं हमेशा से बोलता हूँ कि किसी भी साइट में अगर कुछ भी आज जान जाती है तो दोनों ही देशों के लिए नुकसान होता है। बस ये समझने की जरूरत है चाइना को भी कि इतनी एग्रेसिव स्ट्रेटेजी अपनाने की इनको जरूरत नहीं है, इससे दोनों साइड का नुकसान होता है, है ना। अब जान हर जगह सिमिलर होती है मतलब, और सेना हर जगह सेम काम करती है, अपनी इंटीग्रिटी को, सोवरेनिटी को बचाने का काम करती है, ठीक है। तो अगर मैं पी एल ए के बारे में बात करूँ तो देखिए पी एल ए की शुरुआत जो जो पीपल लिबरेशन आर्मी है चाइना की, इनकी शुरुआत थोड़ा सा मैं आपको इतिहास बताया था उसका, क्योंकि हर चीज़ का इतिहास थोड़ा सा जानना जरूरी होता है। हर न्यूज़ के बारे में हम लोग थोड़ा बैकग्राउंड देखते हैं, प्रेजेंट देखते हैं, फिर आगे का देखते हैं। तो देखिए हुआ क्या था, एक नैनचेंग नाम का एक अपराइजिंग हुई थी चाइना में उन्नीस सौ सत्ताईस के अंदर, समझ गए मेरी बात, ठीक है। उसके बाद में इसका फॉर्मेशन है जो कि हुआ था पंद्रह अगस्त नाइनटीन फोर्टी फाइव, ठीक है। ये इनकी करंट फॉर्म है जो कि बनी हुई है ना, कई सारे इन्होंने ब्रांचेस बना रखी है। पी एल ए की ग्राउंड फोर्स है, नेवी है, एयरफोर्स है, एक रॉकेट फोर्स इन्होंने अलग से बना रखी है, एक स्ट्रेटेजिक सपोर्ट फोर्स इन्होंने अलग से बना रखी है, ठीक है। बीजिंग के अंदर इनका हेडक्वार्टर है और जो सेंट्रल मिलिट्री कमीशन जो है इनका, जो कि सबसे लीड करता है, तो उस मिलिट्री के हेड कौन है यहाँ पे, जिनपिंग ही होते हैं, जो हेड है ना प्रीमियर जो है यहाँ के, ठीक है, जिनपिंग ही यहाँ के चेयरमैन है जो कि होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मिनिमम जो है वो बीस साल जो है वो एज चाहिए होती है मिलिट्री के अंदर इंक्लूड करने को लेकर, ठीक है। पहले तो कंपलसरी था, लेकिन नाइनटीन फोर्टी नाइन के बाद में कंपलसरी जो था ना उसको हटा दिया गया था। नियर बाय नियर बाय बीस लाख के आसपास की सेना है इनकी, जो कि दुनिया में सबसे ज्यादा मानी जाती है। रिजर्व के अंदर भी कोई पांच लाख के आसपास है। बजट की बात करें तो बजट भी बहुत ज्यादा है, एक सौ सतहत्तर बिलियन डॉलर के आसपास का बजट है, हमारे से कोई तीन गुना ज्यादा है। ये दुनिया में सेकंड नंबर का है सबसे ज्यादा बजट, जी डी पी का वन पॉइंट थ्री परसेंट है जो कि माना जाता है, ठीक है गाइज। और दुनिया के सारे देशों को ये अपने हथियार है जो कि सप्लाई भी करता है, उससे काफी पैसा है जो कि कमाते हैं। ओके, तो यहाँ पे डिसएंगेजमेंट दोस्तों फाइनली जो है यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। और ये देखिए गलवान वैली वाला जो एरिया था वो कौन सा है, ये वाला एरिया था, क्लैश इन गलवान वैली। और हमारे लिए भी दोस्तों बहुत ही ज्यादा सैड डे था, क्योंकि हमारे बीस जवान है मतलब जो कि इसके अंदर शहीद हो गए थे, उन्होंने अपनी जान अपनी कंट्री को बचाने के लिए, अपने लैंड को बचाने के लिए दी थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये गलवान वाला एरिया है, ये सियाचिन वाला एरिया है, ये एक्साई चीन है जो कि नाइनटीन सिक्सटी टू के अंदर चाइना के द्वारा कंट्रोल कर लिया गया था। ये पैंगोंग लेक है, ये हॉट स्प्रिंग है। इस वाले एरिया में अभी भी काफी क्लैश और काफी आ, सेना है जो कि इस वाली बॉर्डर पे एल ए सी के ऊपर अवेलेबल थी। इसके अलावा ये सियाचिन के बाद में ये शेजगम वैली है, ये वाला जो एरिया है ना, ये पाकिस्तान ने चाइना को गिफ्ट में दिया था नाइनटीन सिक्सटी थ्री के अंदर, ठीक है। ये गिल, गिलगिट बाल्टिस्तान वाला एरिया है जो कि पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई किया नाइनटीन फोर्टी सेवन के अंदर। ये जम्मू वाला एरिया अपना एल ए सी है, एल ओ सी है, और ये लद्दाख है, ठीक है। होपफुली आपको समझ में आ गया होगा पूरा का पूरा मैप। ये देख सकते हो दोस्तों, ये कुछ सैटेलाइट इमेजेस है, है ना, मत्स्य टेक्नोलॉजीज के द्वारा दी गई है। पैंगोंग वाला लेक का एरिया है, ये देखिए कितने सारे स्ट्रक्चर है जो कि यहाँ पे बने हुए हैं मतलब। ओके, और अभी आप देख सकते हो विड्रॉल के बाद में पूरा एरिया खाली हो चुका है।
ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं। होपफुली आपको समझ में आ गया होगा कहाँ से डिसएग्रीमेंट हुआ है, क्या हुआ है। और स्टेट ऑनर देने को वजह से दोस्तों ये अनाउंसमेंट है जो कि चाइना के द्वारा किया गया है। ओके, चाइना और पाकिस्तान अक्सर ये लोग अपने सेना को जो है इतने ऑनर नहीं करते हैं, इसको लेकर हमेशा क्रिटिसिज्म भी यहाँ पे होता है। फाइनली इन्होंने ये तो अच्छी बात करी है कि जिनकी मृत्यु हुई है उनको ऑनर दिया है। पाकिस्तान ने तो कई बार तो वॉर के बाद में अपने जवानों को वापस लेने को लेकर ही वो लोग मना कर दिया करते थे, याद है ना आपको। तो ये एक बहुत ही बड़ी गलत है कि वो लड़ते हैं मरते हैं और उसके बाद में, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, जो कि हम लोग बात करते हैं परसिवरेंस को लेकर, नासा के मिशन को लेकर। अक्सर बच्चे मेरे से कई बार एक सवाल और पूछते हैं कि सर इंडिया और चाइना की आर्मी में से कौन ज्यादा स्ट्रांग है। ये सवाल अक्सर जो है गूगल के ऊपर भी पचासों जगह पे दे रखा है और इसको लेकर मैंने भी बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स है जो कि पढ़े हैं। तो आपको एक मैं बहुत ही सिंपल आंसर करना चाहूंगा। नंबर के अंदर देखिए चाइना जो है ना, नंबर के अंदर चाइनीज बहुत ज्यादा है, ओके, नंबर के अंदर अगर कंपैरेटिवली। लेकिन जब वॉर होती है ना तो वॉर में दो चीजें बहुत ही ज्यादा मैटर करती है। एक तो होती है आपकी war practice. South South Asia के अंदर इंडिया एक ऐसा कंट्री है जिसने कई सारी वॉर का एक्सपीरियंस है जो कि उसके जवानों के पास में है, उसकी सेना के पास में है। चाइना के पास में कोई ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, एक्सपीरियंस लेस आर्मी है जो कि चाइना की मानी जाती है। जितना दुनिया में इंडिया की आर्मी और पाकिस्तान की आर्मी, ओके, इंडिया के बाद में पाकिस्तान का नंबर आता है, इंडियन आर्मी को जितना एक्सपीरियंस है वॉर के ऊपर, ग्राउंड के ऊपर लड़ने का, उतना किसी को भी नहीं है। और दूसरा जो मैटर करता है वो करता है वॉर के अंदर देशभक्ति। ओके, जितना पेट्रोलिज्म हमारे अंदर है देश को लेकर, उतना चाइनीज की सेना के अंदर नहीं है। वो पीछे अपने पैर को खींचने में बहुत जल्दी करते हैं, लेकिन हमारे ऐसा नहीं है। ओके, हमारे आपको मालूम है बच्चा बच्चा जो है वो देशभक्ति को लेकर, आर्मी में जाने को लेकर, है ना, उसको लेकर बहुत ज्यादा हम लोग आगे रहते हैं। तो हमारे कभी भी पैर पीछे नहीं जाते हैं मतलब। तो ये दो चीजें हैं जो कि वॉर में बहुत मैटर करती है और इसी वजह से ऐसा होता है कि इंडिया एक फ्रंट में माना जाता है अगर हम लोग ग्राउंड वॉर के बारे में, आर्मी के बारे में बात करें तो। ठीक है, तो ये दो चीजें बहुत मैटर करती है ग्राउंड के ऊपर, सिर्फ नंबर मैटर नहीं करते हैं। ओके, चलिए, लद्दाख के अंदर तो हमने दुनिया के सबसे हाईएस्ट बैटल ग्राउंड जो है ना ट्रेनिंग के लिए वो भी बना रखा है वहां पे। ओके, चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों, जो कि नासा के मिशन को लेकर, नासा के परसिवरेंस मिशन को लेकर जो रोवर है दोस्तों, उसने इस मार्स के मिशन के ऊपर से फोटो, मार्स के ऊपर से फोटो है जो कि भेजी है। आप देख सकते हैं ये इसका शेडो है जो कि यहाँ पे नजर आ रहा होगा। नासा पहला ऐसा स्पेस एजेंसी बन चुका है जिसने एक ड्रोन है जो कि दूसरे प्लेनेट के एटमॉस्फेयर के अंदर उड़ा दिया है। मतलब ये भी बहुत ही तगड़ी बात है। और इसका दोस्तों जो क्रेडिट जाता है वो एक बहुत ही ज्यादा मेजरली, मतलब ऑब्वियसली नासा के साइंटिस्ट को तो जाता ही है, लेकिन इसी के अंदर एक इंडियन अमेरिकन साइंटिस्ट है दोस्तों स्वाति मोहन, उनको भी जो है इसका मिशन का काफी क्रेडिट है जो कि दिया जा रहा है।
ठीक है गाइस, इस ये जो रोवर था ना, इसके मार्स के ऊपर लैंडिंग कराने को लेकर इनका बहुत बड़ा रोल है जो कि रहा है। गाइड करना, नेविगेट करना, कंट्रोल करना ऑपरेशन का, मार्स मिशन को, तो इसके अंदर एक बहुत ही बड़ा पिवटल रोल है जो कि यहाँ पे स्वाति मोहन का रखा गया है। ठीक है गाइस, और इनका था जिन्होंने सक्सेसफुली इसको कंप्लीट है जो कि किया है। ठीक है, तो ये नाम भी ध्यान रखिएगा, पेपर में आपसे पूछेंगे मतलब। चलिए आगे बात करते हैं नासा को लेकर। नासा ने दोस्तों मार्च दो हज़ार बीस, ओके, ये जो परसिवरेंस मिशन है इस रोवर को लॉन्च किया था United Launch Alliance Atlas five के द्वारा। केप कैनेवल जो है एयरफोर्स स्टेशन है फ्लोरिडा में, वहां से लॉन्च किया। तीसरा मार्स का मिशन है दोस्तों, यू ए ई ने भी आपको मालूम है होप नाम का भेजा हुआ है, चाइना ने भी ताइवान वन नाम का भेजा हुआ है। तो ये तीसरा है जिसका नाम क्या है, परसिवरेंस है ना, ध्यान रखिएगा। की फैक्ट की बात करें तो अट्ठारह दो हज़ार अट्ठारह तारीख को जो है बोला गया था ये अराइव कर लेगा और कर भी गया, मतलब एक साल हो चुका है, तीन सौ सत्तासी डेज है जो कि इसने अर्थ के ऊपर काम किया और उसके बाद में मार्स के ऊपर किया। लैंडिंग साइट कौन सी है, एक है जे जो जेरो जे जेरो नाम का एक क्रेटर है, एक एरिया है, वहां पे इसको लैंड है जो कि करवाया गया है। सेवन इंस्ट्रूमेंट्स है जो कि इसके अंदर लगाए गए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है ये देखिए काफी ब्यूटीफुल है। ओके, ये वेदर स्टेशन है मीडा, ये अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोमीटर लगा रखा है इसका, शेरलॉक सुपर कम है यहाँ पे, माइक्रो इमेजर, छोटी छोटी इमेजेस है जो कि अवेलेबल करवाई गई है। जूम करके पैरानोमिक कैमरा है, मस्ट कैम, तो ऐसी काफी चीजें हैं। ये देखिए मॉक्सी है जो ऑक्सीजन प्रोड्यूस करेगा सी ओ टू से, ये वाला एरिया ना ये करेगा। ठीक है गाइस, ये रडार भी यहाँ पे लगा रखा है। तो ये पूरा का पूरा इंस्ट्रूमेंट है और यूनिक इंस्ट्रूमेंट जैसे कि मैंने आपको बताया ना, MOXIE Mars oxygen I S R U experiment है जो कि किया जा रहा है। ये क्या करेगा, मार्स के ऊपर कार्बन डाइऑक्साइड से ऑक्सीजन में कन्वर्ट करने का काम करेगा। समझ गए मेरी बात। इंजेन्युइटी भी बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। ये फर्स्ट एवर हेलीकॉप्टर है दोस्तों जो कि मार्स के ऊपर फ्लाई करेगा। पहली बार नासा जो है एक हेलीकॉप्टर को फ्लाई कर रहा है किसी दूसरे प्लेनेट के ऊपर, है ना। रॉक सैंपल भी दोस्तों ये यहाँ से लेके आएंगे और अर्थ के लेबोरेटरी में उसके ऊपर काम करेंगे। ऐसा क्यों किया जा रहा है, ठीक है, इस मिशन का दोस्तों की ऑब्जेक्टिव क्या है। पहली बात तो एशियन टाइम के ऊपर कोई यहाँ पे लाइफ थी या नहीं थी उसके बारे में पता करना, यहाँ के मार्टियन रॉक और डस्ट सैंपल को पता करना, ओके, इसके अलावा क्लाइमेट जियोलॉजी जो है मार्स के वो पता करना, और फ्यूचर मिशन के लिए दोस्तों टेक्नोलॉजी को डेमोन्स्ट्रेट करने को लेकर। तो ये सारे के सारे इसके की मिशन है दोस्तों। हम लोग इतने इंटरेस्टेड क्यों हैं मार्स के अंदर <laughs> हम लोग इतने, ये भी आपको जानना जरूरी है दोस्तों, है ना। एक बार वीडियो को शेयर कर देना अगर आपने अभी तक शेयर नहीं किया है तो, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, टेलीग्राम पे, व्हाट्सएप पे एक बार शेयर कर देना गाइस वीडियो को, ताकि और भी बच्चे ज्वाइन कर सके। तो देखिए मार्स पहली बात तो बहुत ही पास में है, दो सौ मिलियन किलोमीटर अवे है, बहुत पास में, मतलब यूनिवर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ तो ऐसे तो खैर पास में नहीं है। तो हम लोग फ्यूचर में क्या चाहते हैं कि हम लोग यहाँ पे ट्रैवल करना चाहते हैं लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए। ओके, मार्स के ऊपर पानी और एटमॉस्फेयर के काफी सारे ऐसे एविडेंसेस मिले, तो यहाँ पे लाइफ को सपोर्ट मिल सकता है। और एलन मस्क का तो दोस्तों फ्यूचर में प्लान भी यही है, है ना। बहुत सारी कंपनी जो है आपको मालूम है, थॉमस एंड कुक से लेकर अर्थ के ऊपर जो है उन्होंने ट्रैवल करवाने को लेकर काम किया है। लेकिन एलन मस्क एक ऐसा आदमी है जो कि बोलता है कि नहीं, मैं प्लेनेट टू प्लेनेट जो है वो लोगों को ट्रैवल करवाऊंगा। तो आने वाले दस साल या बीस साल के अंदर ऐसा देखने को मिल सकता है कि अगर आपके पास में पैसा है तो आप मार्स पे ट्रैवल कर सकते हो। ठीक है गाइस, बैकग्राउंड के बारे में बात करते हैं थोड़ा पास्ट में। नासा ने दोस्तों पहली बार मार्स मिशन नाइनटीन नाइंटी सेवन में स्टार्ट किया था, मार्स पाथ फाइंडर मिशन के तहत। मिशन काफी सक्सेसफुल रहा था और उसके बाद में नासा ने इसको कंटिन्यू रखा। सेकेंड टाइम जो है ट्विन रोवर भेजे गए थे स्पिरिट एंड अपॉर्चुनिटी दो हज़ार तीन के अंदर, और दो हज़ार बारह के अंदर क्यूरियोसिटी भेजा गया। तो ये सारे के सारे जो नाम है ये ध्यान रखने, पेपर में सवाल है जो कि बन के आएगा। ठीक है गाइज, चलिए आगे बात करते हैं जो कि है अरुणाचल प्रदेश को लेकर। अरुणाचल प्रदेश को दोस्तों पैंतीस साल है जो कि हो चुके हैं स्टेट बने हुए बीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को। इसीलिए दोस्तों चाइना क्या नाम है अरुणाचल प्रदेश ने एक बहुत ही बड़ा एडवर्टीजमेंट है जो कि अखबार के अंदर दिया है, और ओके पैंतीसवां स्टेटहुड डे को सेलिब्रेट करने को लेकर। तो कई सारे अपने अचीवमेंट्स हैं जो कि यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश ने लिखे हुए हैं, तो इनके बारे में भी बात कर लेते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल स्टेट है। अगर आपने कभी तवांग मोनेस्ट्री या फिर आप बोमडिला बोमला उधर आप नहीं गए, शैला पास, नूरा पास, ये सब आपको देखने को मिलता है जब आप तवांग जाते हैं, है ना। और बहुत ही ब्यूटीफुल स्टेट है और कभी घूमने जा सकते हैं। प्योरली सेफ है। कई लोगों को लगता है अरुणाचल सेफ नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है, बहुत ही सेफ है, बहुत ही ब्यूटीफुल है, बहुत ही अच्छे लोग आपको अरुणाचल में देखने को मिलेंगे। तो अरुणाचल ऑनर कर रहा है अपने ट्रू हीरो को जिनका नाम है मेजर रेलंग नाव। ओके, अरुणाचल रत्ना अवार्ड से इनको सम्मानित किया जा रहा है। हाईएस्ट स्टेट का सिविलियन अवार्ड माना जाता है। इसके अलावा होलोंगी एयरपोर्ट आपको मालूम है दोस्तों, ईटानगर के अंदर यहाँ पे स्टार्ट किया जा रहा है। ठीक है, पेपर में पूछते हैं होलोंगी एयरपोर्ट कहाँ पे बनाया जा रहा है। इसके अलावा अगर मैं और बात करूं, यहाँ पे टू टीयर सिस्टम है जो कि थ्री टीयर पंचायती राज सिस्टम के बजाय सेटअप किया जा रहा है। हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को अपग्रेड किया जा रहा है। इसके अलावा बात करें तो कुछ एक यहाँ पे ट्रांसमिशन प्रोजेक्ट्स है पावर ग्रिड के। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश को दो हज़ार बीस के अंदर leading small state in the fight against COVID nineteen का अवार्ड भी जो है वो मिला था। ठीक है, इसके अलावा अगर यहाँ पे और बात करें तो यहाँ पे सेंटर की स्कीम जो है वो इम्प्लीमेंट करी गई, वो यहाँ पे बताया गया है। ठीक है, तेजू एयरपोर्ट को लेकर काम करने को लेकर यहाँ पे बताया गया है। ठीक है, और यहाँ पे एक और है नेपच्यू टनल है जो कि बनाई जा रही है। आठ नए ब्रिजेस है जो कि यहाँ पे बनाए जा रहे हैं जिनका इनॉग्रेट किया गया है, वो भी यहाँ पे बताया गया है। ठीक है गाइज, तो जैसा कि आपको मालूम होना चाहिए कि नाइनटीन सेवेंटी टू के अंदर पहले ये यूनियन टेरिटरी हुआ करता था, फिर नाइनटीन एटी सेवन के अंदर क्या बना, ये राज्य है जो कि इसको दर्जा है जो कि मिला। ईटानगर कैपिटल है, पच्चीस यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट है जो कि देखने को मिलते हैं, और यहाँ पे बी डी मिश्रा जी है दोस्तों जो कि अभी यहाँ पे गवर्नर है। ठीक है गाइज, और पेमा खांडू जी है जो कि यहाँ पे अभी सी एम बने हुए हैं। विधानसभा की सीटें कितनी है, मात्र साठ है, दो लोकसभा और एक यहाँ पे राज्यसभा की देखने को मिलेगी। गुवाहाटी हाईकोर्ट है, ईटानगर के अंदर बेंच है उसकी, वो देखने को मिलती है। ठीक है, इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट बातें जैसे कि मेंबल कौन है यहाँ पे, स्टेट का घायल है जो कि यहाँ पे स्टेट का मेंबल है, लिख देता हूँ। ठीक है, इसके अलावा बर्ड की बात करें तो स्टेट का बर्ड कौन सा है, हॉर्नबिल। ध्यान रखिएगा, पेपर में कई बार पूछते हैं। हॉर्नबिल फेस्टिवल तो वैसे नागालैंड में होता है, लेकिन स्टेट बर्ड अरुणाचल प्रदेश का भी है। इसके अलावा यहाँ पे फ्लावर की बात करें तो फ्लावर यहाँ पे ऑर्किड है, ऑर्किड। और ट्री की बात करें तो ट्री यहाँ पे एक है होलोंग नाम से। ठीक है गाइज, इंडिया के अंदर डेंसिटी के हिसाब से सबसे लोवेस्ट डेंसिटी हमारे अरुणाचल प्रदेश की मानी जाती है। मात्र बारह पंद्रह लोग हैं जो कि एक किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में रहते हैं। वहीं पर अगर मैं दिल्ली में चले जाऊं तो दस हजार लोग पर किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में रहते हुए मिल जाएंगे। <laughs> ठीक है, चलिए इसमें यहाँ पर भी दोस्तों चाइना के साथ में काफी डिस्प्यूट है। खैर डिस्प्यूट तो क्या है, चाइना का डिस्प्यूट है, बाकी हमारा किसी से कोई डिस्प्यूट नहीं है। चाइना इसको साउथ तिब्बत है जो कि बताता है। ओके, चलिए ठीक है गाइज, आगे बात करते हैं पेज नंबर तेरह को लेकर। पेज नंबर तेरह की बात करें तो यहाँ पे यू एस ए वापस से दोस्तों ईरान के साथ में बातचीत करने को रेडी हो गया है। किसको लेकर, ईरान डील को लेकर। आपको मालूम है दो हज़ार अठारह के अंदर दोस्तों ट्रंप भाई साहब जी के द्वारा डील को ब्रेक कर दिया गया था, तोड़ दिया गया था इस डील को और ईरान न्यूक्लियर डील को, और वापस से इकोनॉमिकल सैंक्शन है जो कि ईरान के ऊपर लगा दिए गए, जिससे बिलियंस ऑफ डॉलर का ईरान को हर साल है जो कि लॉस होता है। तो यहाँ पे बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ने वापस बोला है कि वो ईरान के साथ में बातचीत स्टार्ट करेगा और joint comprehensive plan of action को रिज्यूम करने के लिए, जिसको ईरान न्यूक्लियर डील भी कहा जाता है, वो ये लोग वापस से रिज्यूम करेंगे। ठीक है, आपको मालूम है P five plus one meeting है दोस्तों, जो कि ईरान के इस मुद्दे को सॉल्व करने को लेकर होती है। ठीक है गाइज, तो यहाँ पे मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ। देखिए दो हज़ार पंद्रह के अंदर डील हुई। पी फाइव का मतलब कौन सा है? पी फाइव का मतलब है U S, U K, Russia, China, France और जर्मनी। पी फाइव मतलब जो परमानेंट मेंबर है ना यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के, यू एस हो गया, यू के, रशिया, चाइना, फ्रांस और एक उसमें प्लस वन का मतलब है जर्मनी। तो इन सब ने ईरान के साथ में बातचीत करी थी न्यूक्लियर प्रोग्राम को बंद करने को लेकर। ठीक है गाइस, तो इस डील के अंदर ये बोला गया था कि ईरान जो अपने यूरेनियम है ना शिप को, वो आउट ऑफ the country भेज देगा, हैवी वाटर फैसिलिटी जो है ओके उसको बंद कर देगा, इंटरनेशनल सस्पेंशन इंस्पेक्शन किया जाएगा उसका। ठीक है, तो उसके बाद में इकोनॉमिकल सैंक्शन उसके ऊपर हटा देंगे। लेकिन ईरान ने तो ये बोला कि भाई पहले हटाओ आप, उसके बाद में हम करेंगे। इंटरनेशनली बोला कि भाई पहले आप बंद कर दो, उसके बाद में हम आपके सैंक्शन हटा देंगे। तो इसको लेकर दोस्तों काफी मुद्दा है जो कि गरमाया रहा और फाइनली ये डील ब्रेक नहीं हो पाई। ठीक है गाइज, और ट्रंप ने इसको दो हज़ार अठारह के अंदर फाइनली तोड़ दिया। ठीक है, यू एस ने पुल आउट कर लिया और यू एस ने बोला कि ईरान को हम लोग बिलियंस ऑफ डॉलर देते हैं, लेकिन वो ईरान को सपोर्ट नहीं कर रहा है टेररिस्ट ऑपरेशन को बंद करने को लेकर, जैसे कि हमास, हेजबोला। ओके, और ईरान ने जो है अपने डेवलपमेंट बैलिस्टिक मिसाइल के प्रोजेक्ट भी बंद नहीं करे, ऐसा यू एस का कहना था मतलब। ठीक है, आगे बात करते हैं एक बहुत ही जबरदस्त इनिशिएटिव जो कि नागालैंड के अंदर एक टीचर के द्वारा किया गया है। एक टीचर ने दोस्तों सोशल मीडिया के ऊपर काफी छा रहे हैं क्योंकि सोलर रिजर्व रिवोल्यूशन को लेकर ये लोग काम कर रहे हैं। देखिए म्यांमार की बॉर्डर के ऊपर छोटे छोटे घरों के ऊपर भी सोलर के पैनल है जो कि इन्होंने लगा दिए हैं। ओके गाइज, तो यहाँ पे देखिए बैम्बू टॉर्च जो है, ओके, और यहाँ पे सोर्स ऑफ लाइट मानी जाती है, लेकिन अभी धीरे धीरे ये लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे सोलर प्लांट है जो कि यहाँ पे लगा रहे हैं। चौवालीस ईयर हो चुके हैं, अभी भी यहाँ पे कई जगह पे बिजली देखने को नहीं मिलती है। तो ऐसी साठ फैमिलीज है जो कि कोन्यक नागा कम्युनिटी से बिलोंग करती है। कौन सी है? कोन्यक नागा कम्युनिटी से। तो इन लोगों ने खुद ने डिसाइड किया कि सरकार तो करेगी जो करेगी, पहले खुद ही जो है वो सोलर पावर हो जाए। तो यहाँ पे दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी को पूरा करने के लिए एक टीचर है यहाँ पे कैमजू नाम के, उन्होंने यहाँ पे दोस्तों अट्ठावन किलोमीटर दूर है कैपिटल से, तो वहां पे ये काम जो है वो स्टार्ट कर दिए। तो काफी अच्छी बात है यार, जो लोग अच्छे काम करते हैं विदाउट किसी ऑनर को साइड में रखते हुए, तो ये काफी अच्छी बात है, हम लोगों को उनको अप्रिशिएट करना चाहिए। तो इसीलिए ये न्यूज़ है जो कि मैंने कवर करी है। आगे बात करते हैं पेज नंबर चौदह को लेकर। पेज नंबर चौदह की बात करते हैं, यहाँ पे बात करेंगे कर्नाटका को लेकर। कर्नाटका की बैंक ने दोस्तों बोला है कि हमारे साथ में चौंतीस सौ चौंतीस करोड़ रुपए का फ्रॉड है जो कि हुआ है, और ये आर बी आई को दोस्तों उन्होंने बता दिया है। ठीक है, बहुत ही जल्दी बताया, जब फ्रॉड हो चुका है उसके बाद में बताया। चलिए, तो इन्होंने क्या किया था, I L N F C को transportation, I L N F I L N F C transportation को लोन है जो कि दिया था। तो प्राइवेट सेक्टर लेंडर बैंक के दोस्तों कर्नाटका बैंक, उन्होंने बोला कि आर बी आई को कि हमारे साथ में चौंतीस करोड़ रुपए का फ्रॉड है जो कि हुआ है, क्योंकि इन्होंने I L N F C transportation network को लोन है जो कि अवेलेबल करवाया था। ठीक है, ओके, और वो पैसा जो है इनका वापस भी नहीं आया, और जो इनको डॉक्यूमेंट और जो इनको बोला गया था वो भी यहाँ पे दोस्तों सेफ फील, मतलब जो चीजें थी वो भी वैसी नहीं थी। ठीक है, तो दो हज़ार अठारह के अंदर बोरिंग अकाउंट है जो कि क्लासीफाई कर दिया गया नॉन परफॉर्मिंग एसेट, और अभी इन्होंने दोस्तों इसके बारे में जानकारी दी है। कर्नाटका बैंक की बात करें तो बेंगलुरु के अंदर इनका हेडक्वार्टर है, बैंकों के एग्जाम में पूछते हैं, ध्यान रखिएगा। ठीक है, उन्नीस सौ चौबीस के अंदर इस बैंक की शुरुआत हुई थी और अभी जो सी ई ओ है उनका नाम है महाबलेश्वरा, ये अभी यहाँ पे एम डी और सी ई ओ है। ठीक है, तो काफी पुराना बैंक है वैसे तो खैर, लेकिन फिर भी मतलब फ्रॉड तो हो ही जाता है। I L N F S F C की बात करें गाइस तो यहाँ पे बहुत ही कम लोगों को पता होगा, इसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। I L N F C ये क्या है? Infrastructure leasing and financial services है, एक इंडियन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और फाइनेंस कंपनी है जो कि नाइनटीन एटी सेवन में मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। इसके बारे में बात कर रहा हूँ, I L N F C के बारे में बात कर रहा हूँ, I L N F S बोलते हैं इसको। क्या नाम है पूरा? Infrastructure leasing and financial services. Okay, Kotak, Uday Kotak है ना, वो इसके चेयरमैन है अभी। तो उदय कोटक ने तो पहले तो कोटक बैंक का बंटाधार किया और अभी वो यहाँ पे आ चुके हैं इसका बंटाधार करने, और इसका बंटाधार भी ऑलरेडी हो चुका है क्योंकि सरकार का हजारों करोड़ रुपए दोस्तों इसके ऊपर कर्जा चढ़ा हुआ है I L N F S के ऊपर। ठीक है, इसके ऊपर मैंने तीन चार साल पहले वीडियो भी बनाया था किस तरीके से यहाँ पे घोटाला हुआ है। और ये I L N F S company क्या करती है कि इंफ्रास्ट्रक्चर का काम करती है, सरकार के बहुत सारे प्रोजेक्ट है इसके पास में, जैसे एल एन टी करती है ना वैसे करती है। लेकिन क्या होता है कि इन्होंने अपनी शीट के अंदर, बैलेंस शीट के अंदर इतना फर्जीवाड़ा किया, इतना ब्यूरोक्रेसी के अंदर इतना फर्जीवाड़ा हुआ कि इनके ऊपर कर्जा चढ़ता गया, इनके प्रोजेक्ट डिले होते गए और उनकी कॉस्ट भी जो है वो बढ़ती गई। ठीक है, देश का जो सबसे लॉन्गेस्ट टनल है ना, श्याम प्रसाद मुखर्जी टनल, वो भी इन्हीं के द्वारा ही बनाया गया था। और भी बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट है इनके पास मतलब। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं स्पोर्ट्स को लेकर। यहाँ पे बात करेंगे अंकिता रैना को लेकर। ठीक है गाइस, तो अंकिता रैना यहाँ पे आप देख सकते हैं, पेपर में पूछते हैं कई बार अंकिता रैना कौन से गेम से बिलोंग करती है, तो ये टेनिस से बिलोंग करती है और W T A two fifty doubles का टाइटल है जो कि इन्होंने यहाँ पे कैमिला के साथ में मिलकर जीता है। ठीक है गाइस, तो इतनी सी बात ध्यान रखनी है कि अंकिता रैना किससे बिलोंग करती है, कौन से स्पोर्ट्स से। आगे बात करते हैं इंडियन एक्सप्रेस को लेकर। यहाँ पे तो खैर कुछ भी ऐसा ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ऑस्ट्रेलिया ने दोस्तों पी एम मोदी को भी कॉल किया, कनाडा को कॉल किया, कई सारे देशों को दोस्तों कॉल किया ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर ने, और बोला कि भाई हमें सबको मिलकर फेसबुक और गूगल को जो है वो मजा चखाना चाहिए और हमारा जो बिल है जिसके तहत न्यूज एजेंसी को पैसा दिया जाएगा, इस वाले को सपोर्ट करके हमें पूरी दुनिया में जो है गूगल और फेसबुक से पैसा है जो कि लेना चाहिए। समझ गए मेरी बात? तो ये ऑस्ट्रेलिया के के द्वारा दोस्तों, प्रधानमंत्री के द्वारा दोस्तों जो कि बोला गया है। क्या नाम है? स्कॉट मॉरिसन उनका नाम है। तो उन्होंने बोला ये अकेले में तो ताबे में नहीं आएंगे मेरे से, तो अगर सारे देश मिलके बोलेंगे कि भाई अगर गूगल और फेसबुक को कि आप लोग जो भी हमारे मीडिया वालों से आ, की न्यूज़ जो दिखाते हो उसका पैसा न्यूज़ वाले को देना चाहिए, तो हो सकता है कि ये लोग मान जाए। ठीक है, फ्रांस में तो ऑलरेडी अवेलेबल करवा रहे हैं ये लोग, फ्रांस में तो थोड़ा बहुत पैसा देते भी है ये लोग, लेकिन फेसबुक ने अभी सारी न्यूज़ जो है वो बैन कर दी थी ऑस्ट्रेलिया के अंदर। ठीक है, हमारे वाले मीडिया वालों को अगर पैसा मिलने लग गया तो पता नहीं क्या ही करेंगे ये लोग। <laughs> वैसे इतना तांडव मचा के रखते हैं, मोदी जी की दाढ़ी से डरा पाकिस्तान, बजट आया और डरा पाकिस्तान। पाकिस्तान क्यों डरेगा भाई मोदी जी की दाढ़ी से, उसको क्या लेना देना है, कैसे कैसे न्यूज देते हैं मतलब। <laughs> ठीक है, तो ये यहाँ पे तो इनका इनको पैसा मिलने लगा तो पता नहीं क्या ही करेंगे। चलिए ठीक है गाइस, तो ये आपका पूरा का पूरा फ्रंट पेज है। यहाँ पे ऐसा तो कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है जो कि डिस्कशन लायक है। जनसत्ता के अंदर बात करें तो जनसत्ता के अंदर भी दोस्तों जो इंपॉर्टेंट है वो है एक किसको लेकर, हेलेना और ध्रुवास्त्र को लेकर। भारत ने स्वदेश में विकसित टैंक रोधी गाइडेड मिसाइल प्रणाली जिसका नाम है हेलिना और ध्रुवास्त्र का शुक्रवार को सफल परीक्षण किया है। ठीक है, तो इनको अपन आर्मी और एयरफोर्स के अंदर काम में लेंगे मतलब। ठीक है गाइज, ध्यान रखिएगा, पेपर में पूछेंगे हेलिना क्या है, ध्रुवास्त्र क्या है, तो ध्यान रखिएगा ये क्या है, टैंक रोधी मिसाइल है, मिसाइल है, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। ओके, डी आर डी ओ के द्वारा इसको डेवलप है जो कि किया गया है। इसके अलावा I P L दोस्तों वापस से आने वाला है, टाइम पास का जरिया पूरे देश के अंदर। तो I P L दो हज़ार इक्कीस की अगर मैं बात करूं वाप, वापस से दोस्तों स्पॉन्सर जो है वो वीवो लौट आया है। तो एक साल तो काफी हंगामा मचा, दो हज़ार बीस के अंदर तो ड्रीम इलेवन बन गया था और इस बार वीवो वापस से लौट आया है दोस्तों। वीवो ने साढ़े चार सौ करोड़ रुपए जो है वो हर साल है जो कि देता है और बी सी सी आई दोस्तों वापस से जो है इसको ले लिया है। हालांकि खैर इसको लेना तो नहीं चाहिए मतलब, क्योंकि सेंटिमेंट सिर्फ एक साल के नहीं होने चाहिए या टेम्परेरी नहीं होने चाहिए, जो गलवान वैली वाले वो परमानेंट होने चाहिए, है ना। ऐसा नहीं कि एक बार जो है वो हल्ला उल्ला मचा के उसके बाद में अगले साल से वापस से सेम काम करने लग रहे हैं मतलब। ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए। चलिए आगे बात करते हैं जो कि है यूनियन मिनिस्टर संतोष कुमार गंगवार जी को, जिन्होंने लॉन्च किया है ऐप और instruction manual for five all India survey on labour. ठीक है, तो लेबर और एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर है हमारे, जैसा कि आपको मालूम है संतोष कुमार गंगवार जी, उन्होंने एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन और इंस्ट्रक्शन मैनुअल लॉन्च किया है, किसको लेकर, all India survey on labour को लेकर। ठीक है गाइस, कि लेबर को लेकर, पॉलिसी मेकिंग को लेकर, इंफॉर्मेशन को लेकर, उन सबको लेकर ये लॉन्च किया गया है। ठीक है, इसके अंदर क्या होगा, माइग्रेंट वर्कर के ऊपर सर्वे किया जाएगा, डोमेस्टिक वर्कर के ऊपर सर्वे किया जाएगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेटेड बाय प्रोफेशनल्स उनके ऊपर सर्वे किया जाएगा, ट्रांसपोर्ट सेक्टर में सर्वे किया जाएगा। ओके, जब आप आपको मालूम है ना बहुत ही फजीती हुई थी गवर्नमेंट की, जब कोविड नाइन्टीन के अंदर चार घंटे के अंदर मोदी जी ने टाइम दिया और बोला कि सब अपने अपने घर चले जाओ। ठीक है, छुपन छुपाई खेली थी और बोला कि ठीक है छुपन छुपाई आठ बजे आके बारह बजे सब ब्लॉक कर दिया था। उस टाइम पे लाखों लोग दोस्तों माइग्रेंट जो है वो पैदल जो है वो घरों में गए थे। ओके, बहुत सारे लोगों की मृत्यु हो गई थी, बहुत लोग परेशान हुए थे। जब सरकार से डेटा के बारे में पूछा गया कि बताइए डेटा कितना है, तो सरकार ने बोला हमें तो पता ही नहीं।
तो उस टाइम पे काफी फजीहत हुई, तो इसलिए इस बार बोल, बोला जा रहा है कि ये पांच सर्वे है जो कि लेबर ब्यूरो के द्वारा करा जाएगा और करना भी चाहिए, काफी अच्छी बात है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने दोस्तों इश्यू कर दिया है M S P guidelines sugar mills को लेकर। तो पहले क्या हुआ करता था कि भाई शुगर के ऊपर एम एस पी नहीं होती थी, तो अभी फाइनली दोस्तों दो हज़ार अठारह के अंदर शुगर के अंदर एम एस पी जो है पहले अट्ठाईस सौ पचास और अभी इकतीस सौ रुपये पर क्विंटल की एम एस पी है जो कि रखी गई थी। तो Ministry of Consumer Affair Food and Public Distribution के द्वारा एक सेपरेट गाइडलाइन है जो कि लॉन्च करी गई है शुगर मिल्स को लेकर और कैन के कमीशन को लेकर, सेल ऑफ शुगर को लेकर। ठीक है गाइज, चलिए ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। और बोला है कि अगर कोई इस असेंशियल कम्युनिटी एक्ट उन्नीस सौ पचपन के साथ में जो है अगर स्टोरेज करेगा तो उसके ऊपर फाइन भी लगाया जाएगा और उसके ऊपर जेल भी उसको करा जाएगा। ठीक है, आपको मालूम है ना इंडिया में स्टोरेज करना जो है वो अलाउ नहीं है। स्टोरेज करने से क्या होता है, प्राइस मैनिपुलेशन होता है। ठीक है, तो यहाँ पे सरकार ने बोला है कि अभी कि अगर कोई कम्युनिटी एसेंशियल कम्युनिटी एक्ट उन्नीस सौ पचपन को ब्रीच करेगा तो उसके ऊपर फाइन और जेल टर्म तीन से सात साल तक की दोनों लगाई जा सकती है। ओके, अब जैसा कि आपको मालूम है अभी जो फार्म बिल आए हुए हैं उसके अंदर तीसरा वाला यही बोलता है। एक तरफ तो सरकार ने बोला कि ऐसा नहीं करना है, और नए वाले जो बिल आए ना उसके अंदर दोस्तों असेंशियल कम्युनिटी एक्ट में यही बोला गया है कि आप कितना भी स्टोरेज है जो कि कर सकते हैं। अब ये स्टोरेज अगर हो गया तो कितना प्राइस मैनिपुलेशन होगा। ओके, बड़े बिजनेसमैन तो स्टोरेज कर सकते हैं लेकिन किसान बेचारा स्टोरेज नहीं कर सकता है, तो उसके लिए काफी समस्या का सामना करना पड़ जाएगा उसको। तो ये दो कॉन्ट्राडिक्टरी बातें हैं सरकार की, एक ये वाला और एक ये वाला। ठीक है गाइज, चलिए आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं जो कि शुगर केन प्रोडक्शन को लेकर। उत्तर प्रदेश दोस्तों, उत्तर प्रदेश के किसान जो है वो इसीलिए कर रहे हैं प्रोटेस्ट क्योंकि ठीक है वहां पे शुगर केन का बहुत बड़ा बिजनेस है, लार्जेस्ट प्रोडक्शन होता है दोस्तों पचास परसेंट कंट्री का। उसके बाद महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, ये सब राज्य है। ठीक है, हमारे यहाँ पे दो प्रकार के क्रॉप्स होते हैं, एक तो फूड क्रॉप्स होते हैं और एक कैश क्रॉप होते हैं। तो कैश क्रॉप हमारे बेचने के लिए होते हैं ना, टबैको, शुगर केन, ये सब। आगे बात करते हैं दोस्तों जो कि दिल्ली कोर्ट ने प्रिया रमानी को अक्विट कर दिया है क्रिमिनल डिफेमेशन केस से, जो कि एम जे अकबर के द्वारा फाइल किया गया था। ये तो हमने शायद कल भी कवर कर लिया था। ओके, तो दिल्ली कोर्ट ने दोस्तों रिजेक्ट कर दिया क्रिमिनल डिफेमेशन केस जो कि फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर, ओके, जो कि उन्होंने एक जर्नलिस्ट के खिलाफ किया था, सेक्सुअल हरेसमेंट को उन्होंने अक्यूज किया और उन्होंने उसके ऊपर क्या किया, क्रिमिनल डिफेमेशन का केस है जो कि डाल दिया। ठीक है गाइस, आपको मालूम है कि राइट ऑफ रेपुटेशन आपको मालूम है हमारे देश में क्या है, राइट ऑफ रेपुटेशन है कि अगर कोई भी किसी के रेपुटेशन को खराब कर रहा है तो कोई केस है जो कि कर सकता है उस आदमी के खिलाफ। लेकिन यहाँ पे मामला थोड़ा सा पेचीदा था, रेपुटेशन वर्सेस, ठीक है, right to life and dignity of women था कि आप रेपुटेशन को बचाओगे या फिर महिला को जो है वो डिग्निटी को मेंटेन करने के लिए केस करना अलाउ करोगे, क्योंकि अगर वो केस करेगी तो रेपुटेशन तो खराब होगी होगी। तो यहाँ पे कोर्ट ने बोला कि महिला की डिग्निटी और राइट टू लाइफ ज्यादा इंपॉर्टेंट है कंपैरेटिवली एक पर्सन की रेपुटेशन के। तो विशाखा गाइडलाइन जो कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दोस्तों जो है जारी करी गई थी दो हज़ार तेरह के अंदर, उसके तहत दोस्तों ये बात बोली गई है। ठीक है गाइस, तो आप देख सकते हैं सुप्रीम कोर्ट ने बोला है right to reputation integral part है आर्टिकल इक्कीस का, और राइट टू लाइफ भी दोस्तों इंटीग्रल पार्ट है आर्टिकल इक्कीस का, कि किसी भी पर्सन को हम लोग उसकी लाइफ से डिप्राइव नहीं कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं आज के दिन के इतिहास की। तो बीस फरवरी उन्नीस सौ सात को मुगल एम्परर औरंगजेब की मृत्यु हुई अहमदनगर के अंदर। नाइनटीन फोर्टी सेवन को British prime minister Clement Attlee ने अनाउंस किया कि वो इंडिया छोड़ देंगे जून नाइनटीन फोर्टी एट के अंदर। नाइनटीन एटी सेवन के अंदर मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश तेईस और चौबीसवें राज्य बने भारत के। आज के फन फैक्ट की बात करें गाइस, एक देश ऐसा भी है जो कि अपने कभी आइलैंड्स को गिन ही नहीं पाया। कितने आइलैंड्स है उस देश के अंदर ये उस देश को पता ही नहीं है। हम बात कर रहे हैं इंडोनेशिया की। ओके गाइस, इंडोनेशिया एक ऐसा कंट्री है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट आइलैंड नेशन है, जिसको खुद को नहीं पता कि वहां पे कितने आइलैंड्स हैं। दो हज़ार सत्रह में कोशिश करी लेकिन सक्सेसफुल नहीं हो पाए। तो ऐसा बोलते हैं कि सत्रह हज़ार प्लस आइलैंड्स है जो कि इंडोनेशिया में देखने को मिलते हैं। ठीक है, इसके अलावा आप अनअकैडमी पे दोस्तों बी एच यू टेन या भुवनेश टेन जो है वो लगा के प्लस सब्सक्रिप्शन है जो कि ले सकते हैं। ठीक है, स्टैटिक जीके के टॉप फोर्टी का कोर्स है जो कि आप लोगों के लिए चल रहा है, आप डेली सुबह दस बजे ज्वाइन कर सकते हैं। आज भी क्लास है तो ज्वाइन करना मत भूलिएगा। ठीक है, रेलवे के लिए भी आप ग्रुप डी के लिए कंप्लीट क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं दोस्तों, प्लस कोर्स मैं यहाँ पे डेली बारह बजे है मेरा प्लस कोर्स चल रहा है जीके का और करंट अफेयर का, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं अनअकैडमी के ऊपर ग्रुप डी का प्लस कोर्स चौबीस महीने के छह महीने का आप ले सकते हैं चौबीस सौ रुपये का। बी एच यू टेन या भुवनेश टेन है जो कि आप रेफरल कोड लगा सकते हैं। क्वेश्चन ऑफ the day की बात करते हैं। पहला सवाल है, निम्नलिखित में से किस भारतीय शहर में वायु प्रदूषण सबसे अधिक मौतें हैं जो कि हुई है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, software application and instruction manual with questionnaire for five all India surveyor on labour किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? राइट टू रेपुटेशन किसका पार्ट है? किस शहर में टू पॉइंट फाइव वायु प्रदूषण की प्रति व्यक्ति वित्तीय लागत सबसे अधिक दर्ज करी गई है? भारत में गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन गाइस। मिलते हैं दस बजे वाली अनअकैडमी की स्पेशल क्लास के ऊपर। आज के लिए इतना ही। Thank you, good bye and have a nice day.